टीवी पर विज्ञापन देखने के बाद पत्नी हाजमे की गोली नियमित रूप से खाने लगी थी। एक दिन पति ने मुस्कुराते हुए कहा, तुम चाहे जितनी हाजमे की गोली खाओ, तुम्हारे पेट में कोई बात नहीं पचेगी। एक युवती ने सौंदर्य प्रसाधन की दुकान के विक्रेता से कहा, मुझे हरे रंग की लिपस्टिक चाहिए। हरा ही क्यों, इस रंग की लिपस्टिक होठों पर भद्दी लगेगी। विक्रेता ने कहा, दरअसल बात यह है कि मेरे प्रेमी रेलगाड़ी के गार्ड हैं। लड़की ने शर्माते हुए कहा। ग्राहक ने शिकायत की, पकौड़ियाँ अच्छी नहीं हैं। बूढ़े पकौड़ी वाले ने गर्म होकर कहा, जानते हो, तुम्हारी पैदाइश के पहले ही से मेरा खोमचा यहाँ पर है। तभी तो। ग्राहक बोला, तब की पकौड़ियाँ अब तक सड़ी ना होंगी। एक फिल्म निर्देशक को अपनी हीरोइन से प्यार हो गया। यह उसकी पत्नी को मालूम हो गया और वह अपने पति पर कुछ ज़्यादा निगरानी रखने लगी। एक रात निर्देशक नींद में बड़बड़ा रहा था, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता मोनिका डार्लिंग, सच मैं अपनी पत्नी को तलाक दे दूंगा और तुमसे शादी कर लूँगा। तभी उसकी आंखें खुल गई और उसने देखा कि पत्नी उस पर झुकी हुई है, उसे घूर रही है। बस निर्देशक ने तुरंत आंखें बंद की और जोर से बोला, कट, अब अगला सीन शुरू करो। पिताजी एक हफ्ते के लिए शहर से बाहर जाने वाले थे। उन्होंने लड़के को समझाया, देखो बेटा, कल से जो भी चिट्ठी आए उस पर लिख देना कि वह कब आई। पिताजी जब लौटकर आए और डाक देखने लगे तो हर पत्र पर एक और लिखा था, आज आई। एक साहब अपने दोस्त से, क्यों भाई, तुम्हारे घर में नौकरानी थी, आज तुम खुद कपड़े धो रहे हो, क्या बात है? दोस्त, यार मैंने उससे शादी कर ली। दर्शन शास्त्र के एक प्राध्यापक से किसी ने पूछा, आपके जुड़वा बच्चे हुए हैं, वे लड़के हैं या लड़कियां? मुझे ठीक से तो नहीं मालूम, शायद एक लड़का और एक लड़की, या इसका उल्टा भी हो सकता है, जवाब मिला। राकेश, नरेश तुम इतने उदास क्यों हो? नरेश, मैंने अपने पापा से किताबों के लिए रुपए मंगवाए थे, मगर उन्होंने किताबें ही खरीद कर भेज दी। श्यामा, तुम अपने पति से इतने पैसे कैसे ले लेती हो? राधा, मैं उनसे कहती हूँ मैं कि मैं माँ के घर जा रही हूँ और वह झट से किराए के पैसे मेरे हाथ में थमा देते हैं। प्रेमी, प्रिय, जब सुबह मैं उठता हूँ तब भी तुम ही मेरे ख्यालों में होती हो। प्रेमिका, हाँ, मोहन भी यही कहता है। प्रेमी, तो क्या हुआ, मैं उससे पहले उठता हूँ।
राजेश, यार तुम्हारे हाथ इतने काले व गंदे क्यों हैं? राकेश, मैं अपनी पत्नी को स्टेशन पर छोड़ने गया था। राजेश, तो उससे हाथों पर क्या फ़र्क पड़ता है? राकेश, यार मैंने गाड़ी के इंजन को शाबाशी दी थी। रीता, जब तुम किसी बढ़िया खूबसूरत लड़की को देखती हो तो क्या कहती हो? अनीता, मैं कुछ देर के लिए उसे देखती रहती हूँ, फिर जब थक जाती हूँ तो शीशा उल्टा कर देती हूँ। सुधा, अक्सर पत्नी अगले जन्म में वही पति पाना चाहती है, पर क्यों? प्रीति, जिससे वह उस पति को सुधारने का कड़ा परिश्रम बेकार न जाए। भाई, तुम तो पूरे जोरू के गुलाम हो। तुम अपने कोट में कल शाम को खुद ही बटन टाँक रहे थे। तुम्हारा कहना बिल्कुल गलत है। यह कोट मेरा नहीं, मेरी पत्नी का था। पति दफ्तर से लौटने पर पत्नी से, आज अभी तक भोजन क्यों नहीं बना? मिसरानी कहाँ है? पत्नी क्रोधित होकर, आपने ही तो उसे फ़ोन पर डांटा और गालियाँ दी और अब कहते हैं कि भोजन क्यों नहीं बना? पति सिर पीट कर, मैं भी कैसा मूर्ख हूँ, मैंने समझा था कि फ़ोन पर तुम हो।